हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Ayanshika Happy Garden में। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ कोई भी DIY जो है वो शेयर नहीं कर रही हूँ। थोड़ा सा जो है मेरा तबीयत ठीक नहीं चल रहा है, तो मैंने जो है कोई भी DIY नहीं बनाई हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो आप लोग के साथ जो है अपना एक छोटा सा गार्डन टूर जो है वो मैं करा दूँ। तो फ्रेंड्स, जो मेरा गार्डन है वो आ, बहुत ही छोटा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। और यहाँ पे देखिए नीचे जो है बहुत सारे जो मेरे planter और बहुत सारे वर्क जो मुझे करना है, क्योंकि अभी जो है रेनी सीज़न आ गया है। और यहाँ पे देखिए वीडियो शूट करते करते जो है मेरा बेटा उठकर पीछे से खड़ा है और ये मुझे कह रहा है गोदी लेने के लिए। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारा काम बाकी है। जो इधर उधर प्लांट्स रखे हुए थे planter, उसको एक जगह पे रखना है। कुछ तो मैंने जो है खिड़की के पास रखा हुआ था, विंडो के पास, और ऊपर वाला साइड पे देख रहे हैं ग्रीन नेट लगा हुआ है और उसके ऊपर जो है वो जामुन है। तो एक बहुत बड़ा सा जो है जामुन का पेड़ है। और ये देखिए ये आ गया है मेरे गोद में और मैं इसको बोल रही हूँ बेटा जाके खेलो, लेकिन नहीं खेलेगा। ये अभी एक से डेढ़ घंटा जो है मॉर्निंग के टाइम पे आ, हमारे जो है वो गोद में ही रहता है। हाँ, तो चलिए फ्रेंड्स, मैं ऐसे ही इसको गोद में लेकर ही आप वीडियो शूट कर लेती हूँ। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं जो हूँ ये एक बोतल है कोल्ड ड्रिंक का, और देखिए मैंने इस बॉटल को कलर करके अच्छी तरह से, और इस पे देखिए मैंने जो है इस पे डिज़ाइन करके इनमें प्लांट लगाया है। और देखिए कितने अच्छे से हेल्दी से जो प्लांट है वो इसमें जो है वो सर्वाइव भी कर जाते हैं। और यहाँ पे देखिए ये है दो लीटर का बॉटल, तो दो लीटर का पानी का बॉटल है। और इसमें जो है मैंने मार्बल मनी प्लांट लगाया हुआ है। और देखिए जो मेरा मार्बल मनी प्लांट है, देखिए किस तरह से जो है वो घना है। वैसे भी इससे और ज़्यादा मतलब ये घना था तो मैंने कुछ कटिंग्स वगैरह जो है इसमें से ले लिया है। और इसके बाद मैं फिर से आपको दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, ये भी जो है बॉटल से ही मैंने बनाया हुआ है। यहाँ पे ये उल्लू planter है और ये जो है वो बहुत आराम से जो है हैंग हो जाता है। और इसमें जो है मैंने एस्पेरेगस लगाया हुआ है, तो ऊपर से जो है आप यहाँ से हैंग कर सकते हैं। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो है ज़्यादातर जितनी भी मेरी जो प्लांट्स जो है आ, वो waste material में ही लगा हुआ है। कुछ कोल्ड ड्रिंक में, कुछ मटकी में और कुछ जो है बकेट में भी लगा हुआ है। तो यहाँ पे भी देखिए ये भी है दो लीटर का पानी वाला बोतल, और उसमें जो है मैंने यहाँ पे एग्लोनिमा की वैरायटी वाला ये प्लांट है और इसमें देखिए मैंने जो है उसको लगाया हुआ है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने एक ही प्लांट इसके अंदर लगाया हुआ था और ये देखिए धीरे धीरे जो है ये कितना घना हो गया है। तो एक देखिए एक छोटे से बॉटल में भी बहुत आसानी से जो है ये प्लांट लग जाता है। और देखिए मैंने एक प्लांट को लगाया था और फिर बाद में जो है मैंने इसको कट कर दिया था और कट करने के बाद जो है इसके अंदर थ्री ब्रांच जो है वो निकले हुए हैं। तो यहाँ पे मैं अपने जितने भी वेस्ट चीज़ों में जो मैंने प्लांट्स वगैरह लगाया हुआ है, उसी को जो है मैं आज दिखा रही हूँ। तो अगर आप सोचते हैं दोस्तों की Gardening में जो है हम ज़्यादा पैसे खर्च होता है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड्स। आप बिल्कुल आ, घर के जितने सारे जो कबाड़ है उसमें आप प्लांट लगा सकते हैं। तो देखिए ये एक मग है जो कि टूट गया है इसका हैंडल तो मैंने इसको जो है नीचे वाले साइड से होल करके और इसको मैंने कलर कर दिया है और इसमें जो है लिपस्टिक एग्नोनिमा का जो प्लांट है उसको मैंने लगाया हुआ है। तो देखिए ये भी बिल्कुल वेस्ट ही है। तो इस तरह से जो है आप हमारे किचन से, घर से जितनी भी वेस्ट चीज़ें निकलते हैं उसका आप यूज़ कर सकते हैं garden में आप प्लांट्स को लगाने के लिए। तो यहाँ पे भी देखिए मैंने जो है बॉटल, जो एक लीटर का बॉटल आता है पानी का, उसको मैंने कट करके यहाँ पे पांडा वाला planter मैंने बनाया हुआ है और इसके अंदर जो है मैं एस्पेरेगस लगाई हुई हूँ। तो देखिए एक छोटे से बॉटल में भी बहुत आसानी से जो है एस्पेरेगस वो ग्रो हो जाता है। और यहाँ पे देखिए मैं दिखा रही हूँ इस तरह के जो मटकी वगैरह जो होते हैं, छोटे छोटे कूलर होते हैं, तो उस तरह का DIY बना के जो है आप हैंग वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं एक और दिखा रही हूँ, ये भी एक लीटर के बॉटल से ही बना हुआ है। जब ट्रेन में हम जाते हैं और वो जो बॉटल हम पानी पीने के लिए लेते हैं उसी बॉटल से ये जो है planter बना हुआ है। और इसमें जो है मैं यहाँ पर सिंगोनियम का जो प्लांट है उसको मैं लगाई हुई हूँ। तो इस बार फ्रेंड्स इतना ज़्यादा गर्मी पड़ा है कि बहुत से ऐसे प्लांट है जो जड़, जो मतलब ख़राब हो गए हैं, पत्ते उसके जड़ गए हैं। तो मेरे बहुत सारे प्लांट जो है वो बिल्कुल ख़राब हो गए हैं। और जो ये सारे मैं अपने प्लांट को दिखा रही हूँ, तो ये जो जितने भी सारे जो प्लांट दिखा रही हूँ इसको मैंने आंगन में रखा हुआ था। आ, सभी को आ, मैंने आंगन में ला के रखा हुआ था और वॉल के ऊपर मैंने कील लगा के इन सबको मैंने हैंग किया हुआ है। और देखिए तो यहाँ पे इसी वजह से जो है मेरे प्लांट यहाँ पे हेल्दी भी हैं और बचे हुए भी हैं। अगर मैं इसको आ, आ, बाहर ही छोड़ देती तो शायद ये प्लांट भी मेरा जो है वो ख़राब हो जाता। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने एक लीटर के बॉटल से ही बनाया हुआ है यहाँ पे उल्लू वाला planter. और देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल उसमें भी मैंने कट करके डिज़ाइन बनाया हुआ है। और देखिए कितना अच्छा से देखिए इसमें जो है जो प्लांट है वो लगा हुआ है। तो इस तरह से जो मेरे घर में जितने भी मतलब कोल्ड ड्रिंक या फिर मैं अपनी मम्मी के घर से कोल्ड ड्रिंक का जो बोतल होता है उसको मैं इकट्ठे करके ले आती हूँ और उनमें ही फ्रेंड्स मैं जो हूँ प्लांट वगैरह जो है उसमें लगा देती हूँ। और बारिश जो सीज़न होता है वो आने वाला रहता है, उससे पहले ही फ्रेंड्स मैं जो हूँ जो planter होता है वो मैं बनाकर रख लेती हूँ ताकि उस टाइम पे फ्रेंड्स मुझे जो है इसके जो कटिंग है वो आराम से मैं उस बॉटल में लगा लूँ। और यहाँ पे देखिए ये है एक टाइल्स का टुकड़ा जिसको मैंने जो है हैंग किया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने रस्सी से बांध कर इसको मैंने हैंग किया है और ये जो टाइल्स का टुकड़ा है ये अपनी मम्मी के घर से लेकर आई थी। और मेरे जितने सारे जो planter होते हैं मैं उन सभी को जो है फ़र्श पे ज़मीन पे जो है वो नहीं रखती हूँ। मैं कोशिश करती हूँ कि इन सभी को जो है मैं वॉल पे ही हैंग करूँ, क्योंकि हमारे घर पे जो है हमेशा जो स्नेक वगैरह जो है वो निकलता रहता है और हम ऐसे जगह रहते हैं जहाँ पे पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा स्नेक निकलता है। तो इस वजह से मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि मैं जो हूँ अपने जितने भी मेरे जो planter हैं उन सभी को जो है मैं हाइट ऊँचा देकर ही रखती हूँ। और बहुत कम मेरे प्लांट होते हैं जो मैं ज़मीन पे रखती हूँ। और तो मेरे पास तो कोई ऐसा जगह नहीं है कि मैं जो हूँ Terrace garden करूँ, क्योंकि मैं खुद जो रेंट होते हैं वहाँ पे हम लोग रहते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स Gardening का शौक़ है और DIY बनाने का मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है। तो मैं अपने जो शौक़ है और मुझे बहुत अच्छा लगता है इन सभी को बनाना प्लांट वगैरह। तो मैं इस तरह से जो है वॉल के ऊपर जो है कील वगैरह लगाकर और मैं अपने सभी DIY वाले जो planter होते हैं मेरे, मैं सभी को प्लांट लगाकर उसमें जो है मैं हैंग कर देती हूँ। तो इस तरह से हैंग करने के बाद बताइएगा दोस्तों कि आपको जो है मेरा जो planter है जो मैं बिल्कुल वेस्ट चीज़ों से बनाई हुई हूँ ये आपको कैसा लगा। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आप भी चाहिएगा तो बिल्कुल ज़ीरो बजट में जो है आप Gardening जो है वो कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए ये है आ, जो हम लोग पोछा वगैरह लगाते हैं तो इस तरह का टब मिलता है। आ, उस तो ये जो है वो ख़राब हो गया था, तो ख़राब होने के बाद जो है मैंने नीचे वाले साइड पे होल करके और इसके जो सभी पार्ट थे उसको मैंने निकाल कर इसमें मैंने जो है पीस लिली के प्लांट लगाया हुआ है। और इसके बाद देखिए ये है लिपस्टिक एग्लोनिमा का प्लांट। और ये जो जो Pot है फ्रेंड्स इसको मैंने एक फाउंडर बनाने के लिए लेकर आई थी, पर बाद में जो है मेरा मन नहीं किया तो मैंने जो है इसमें ही जो कटिंग वगैरह जो है मैंने इसमें लगाया हुआ है प्लांट को। और ये जो प्लांट है फ्रेंड्स मैंने एक प्लांट जो है मैं ख़रीद कर लेकर आई थी और बाद में देखिए मैंने जो है बहुत सारे प्लांट बना लिया है। तो मैं जब भी कोई भी प्लांट्स वगैरह जो ख़रीदती हूँ दोस्तों तो मैं एक ही ख़रीदती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि उससे जो है आ, मेरे ढेर सारे प्लांट बन जाए। पर कभी-कभी कुछ ऐसा हो जाता है दोस्तों कि हम प्लांट आपको मैं कट कर देती हूँ और मेरे जो दोनों प्लांट ख़राब हो जाते हैं। तो ऐसा हो जाता है कभी कभार, हमेशा ऐसा नहीं होता दोस्तों। तो देखिए इस तरह से जो है मैंने वॉल पे हैंग किया हुआ है अपने सभी DIY planter को। और जो अभी जो है वो शाम हो गया है, साढ़े छः बज रहे हैं और साढ़े छः बजे के टाइम पे फ्रेंड्स मैं जो हूँ वीडियो शूट कर रही हूँ क्योंकि मैं इतनी ज़्यादा थक गई थी। हाँ बिल्कुल मेरा जो मन नहीं कर रहा था, एक तो पहले से ही जो है मेरा तबीयत ठीक नहीं है। आ, तो यहाँ पे आपको मैं और भी चीज़ें दिखा रही हूँ जितने भी ऑयल कैन है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जो है मेरे पास ऑयल कैन है जिसमें मैंने प्लांट लगाया हुआ है। ये है फाइव लीटर का आ, जो बॉटल होता है उसमें ही मैंने लगाया हुआ है। और कुछ तो गंदे भी हो गए हैं क्योंकि अभी मैं जस्ट प्लांट लगाई हूँ और मुझे बिल्कुल वॉश करने का मन नहीं कर रहा था क्योंकि अभी बारिश जो है वो मौसम ठीक नहीं चल रहा था तो मैंने छोड़ दिया कि जो बारिश होगी तो वो खुद ही मतलब जो Pot है वो धुल जाएँगे। और यहाँ पे देखिए ये सारे जो है मेरे आ, जो प्लांट देख रहे हैं इन सभी को जो है मैंने खुद से कटिंग से और बेबी प्लांट से जो है मैंने ढेर सारे जो है एग्लोनिमा के प्लांट जो है उसको मैंने तैयार किया है। और यहाँ पे देखिए मेरे ये सारे जो दिख रहे हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ ये है आ, मास्क जो मास्क ख़राब हो जाता है ना उसको मैं क्या की हूँ कि उसके ऊपर वॉल पुट्टी लगा दी हूँ और लगाने के बाद जो है मैंने इसको हैंग कर दिया है ताकि जो है वो अच्छी तरह से सूख जाएगा। तो मैं इस पर DIY जो वगैरह जो बनाऊँगी। और यहाँ पे मैं जितने भी सारे आपको जो है planter दिखा रही हूँ ये सारे मेरे ऑयल कैन के planter हैं। और इस तरह के जो ऑयल कैन से planter मेरे पास 25 planter है जो मैंने ऑयल कैन से बनाया हुआ है डिफरेंट डिफरेंट टाइप से। और ये सारे देखिए मैंने बॉटल से ही बनाया हुआ है और डायरेक्ट जो है इसमें मैंने बॉटल में प्लांट नहीं लगाया हुआ है, मैंने ग्लास में लगाकर और फिर मैंने लगाया हुआ है। और यहाँ पे देखिए मैं कुछ पहले से ही मैंने जो है बॉटल को यहाँ पे कट करके और उसको कलर करके मैं रखी हुई हूँ रेनी सीजन के लिए कि जब मुझे कटिंग वगैरह लगाना होगा तो मैं इसमें ही लगा लूँगी। तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय दोस्तों।